हेलो फ्रेंड आएम फर्हान मीर वेलकम बैक टो आर चैनल मार्केट के वीकले डोस में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम लोग डिसकस करेंगे जो मॉर्गन स्टैन्ली की रिपोर्ट है एकॉर्डिंग टो रिपोर्ट 2030 तक इंडिया दस ट्रियन की एकॉनमी बन जाएगा और वर्ल्ड की थर्ड लाजेस्ट एकॉनमी बन जाएगा तो इस पर डोस्तों डिटेल में डिसकस करेंगे बहुत सारी रीजन्स उन्होंने दिये हुए और बहुत से रीजन्स हमने पिछल ऑध इंडिया की जो पर-capita income मतलब इंडिया की जो पर-capita income है 20 30 तक तो इसका exactly क्या मतलब है उसको हम लोग डीटेल में दिसकस करेंगे उसके रहा हो दोस्तों यह उस में UK में exactly चल क्या रहा है last week में यूरोप में UK में 0.75% का rate हाई हुआ है उसके बाद भी वहां पर महिंगाई काबू में आने को तयार नहीं है Bank of England ने तो recession की बात भी कर दिये तो exactly world market में क्या चल रहा है कि लोग यह world economy global markets recession की तरफ बढ़ रहे हैं और उसका असर कहीं यहां पर हमारे उपर तो होना ही है तो उसके बाद हम लोग यह देखेंगे कि हम 18,000 के अल्मोस करीब पहुंच चुके हैं अब 18,000 के पास जब भी हम पहुंचे थे पिछले 2-3 बार हमने वहां पर टॉप लगा था और वहां से हमारी करेक्शन ट्रिगर हो गए थी और हमने बहुत बड़ी वहां से गिरावर दी तो इस बार भी जब हम 18,000 के आसपास हैं तो लोगों के हम साइकोलोजी डिसकस करेंगे कि लोग यहां पे किस लेवल पर सोच रहें क्या यहां पर टॉप लगने वाला है यह नहीं लगने वाली है तो इसको भी हम लोग देखेंगे जो डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं गूगल एमेजॉन इन सब के चार्ट के हिसाब से हम लोग बात करेंगे कि ने आने वाले दिनों में क्या पॉसिबिलिटीज है उसके बदम चार्ट पे देखेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी क चल जाएगा वीडियो को पूरा देखिए आपके नौलेज में जरूर इजफा होगा तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप जो पॉइंट है वह मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट 2030 तक इंडिया जो है न वह 10 ट्रिलियन की एकॉनमी बन जाएगा इसके ल बारे में दोस्तों इस डिटेल में वीडियो में डिस्कुस करेंगे तो आप समझे अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट के आज जो इंडिया की जो एवरेज पर कैपिटा इंकम है वह 2247 डॉलर जो के 2030 तक यह पर कैपिटा इंकम 5500 डॉलर के आसपास हो जाएगी इसका exactly मतलब क समझे कि आज जो एक एवरेज इंडियान है वह 2247 डॉलर कमाता है इसका मतलब करीब करीब एक लाग 184,000 रुपय साल का कमाता है इसका मतलब average Indian महिने के 15,000 रुपे कमाता है जो के 2030 में यह जो per capita income है यह 5,500 डॉलर के आसपास हो जाएगी इसका मतलब 4,25,000 के आसपास हो जाएगी मतलब 35,000 रुपे महिने के कमाएगा तो आप समझे के एक average इंडियन जो 15,000 कमाता है वो 2030 तक जाके 35,000 कमाएगा इसमें दोस्तों क्या hidden meaning है जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों यह बहुत ही powerful चीज है विकास आप समझे के 15,000 से जब इंसान 35,000 कमाता है तो उसके आप में पैसा आएगा जब एकस्टा पैस उसके आप में आए गा तो क्या करेगा वह सेविंग करेगा वह investment करेगा वह spending करेगा लोगों के आतमे मैं पैसा आना बहुत ज़रूरी है किसी देश को तरक्की करना है तो जब लोगों के आतमे पैसा आएगा तब ही वो खर्चा करेंगे जब हो खर्चा करेंगे इन्वेस्टमेंट करेंगे तब ही देश तरक्की करेंगे आज अगर मैं आज बात करो आप समझे कि अगर कोई इनसान 15,000 पर महेने के कमाते हैं तो उसका जो में ज से 35,000 जाएगी तो आप समझिए कि रोटी कपड़ा और मकान पर जो बेसिक स्पेंडिंग है वो तो सेम ही रहेगी है ना 15,000 मतलब उतनी रोटी खाएगा जब जादा कमाएगा तो भी रोटी तो उतनी खाएगा तो उसके जो एक्स्टा पैसे बचेंगे ना वो बेसिक्ली discretionary spending में जाएगा discretionary spending मतलब थोड़ा सा आप बोल सकते है कि बुनियादी चीजों के अलावा जो spending है आज अगर आप देखोगे ना हमारे देश में बच्चों को अच्छी तालीम देना अपने घर को paint कराना एक motor cycle खरीदना यह जो बुनियादी जरूरत है जो actually हमारे साब से जरूरत है या भार के देशों के साब बुनियादी जरूरत है यह हमारे देश में discretionary spending है मतलब यह लोग effort नहीं कर सकते तो जब यह लोग 15,000 से 35,000 पेचाहेंगे ना यह सब चीज़ा effort कर सकेंगे और अगर यह को कर पाएंगे ना तो इससे देश की देश की देश बहुत ज की बचत कर रहा है अब उस इंसान की इंकम अगर एक लाग से दो लाग हो जाती है तो आप बात बताईए उसके जो basic खर्चे है जो last time जब एक लाग कमाता था तब 80,000 खर्चा करता था अब income एक लाग से दो लाग हो जाती है तो मेरे को बताईगे बेसिक खर्चे कितने हों अगर होटल में औरेडी जा रहा है तो थोड़े एक्चे होटल में चले जाए तो बेसिक लिए अगर मैं यह बोलू अगर कोई इंसान एक लाग रुपे कमाता है जिसमें से 80,000 खर्च करता है बीज़ार बचाता है अगर उसकी income एक लाग से दो लाग हो जाती है तो उसकी मतलब है अगर पर-capita income डबल होती है तो लोगों के हाथ में पांच गुना पैसा बचता है पहले जो बीज़ार बच रहते हैं वो जाके एक लाग रुपे बचेंगे तो इसमें इतनी बड़ी पावर है कि आमंदी भले ही डबल हो जाए लेकिन लोगों के हाथ में जो पैसा पांच गुना बढ़ जाएगा और जब पांच गुना पैसा बढ़ेगा तो आप समझे हो क्या करेगा अच्छी जो बेसिक चीजों के इलावा जो चीज़े खरीदेगा उससे उसका राइफस्टाइल भी इंप्रूफ होगा उसकी कमाई की शमता भी इंप्रूफ होगी स्पेंडिंग में जाधा करेगा और देश तरकी करेगा तो यह दोस्तों बहुत ही पावर्फुल पॉइंट है जब भी क्लियर देख सकते हैं कि इंफलेशन और इंट्रस्टेट में कितना मिसमैच है अगर आम इंडिया की बात करें ना यह आफ्टर जो भी रेट हाइक अगर आव भी हैं लास्ट वीक में जो यूएस में जो रेट हाइक बाता पॉइंट सेवेंटीफा परसेंट का उसका बैंक माइनस सेवेंट पॉइंट ना और माइनस 9.2 का डिफरेंस है एक्चुली चाहते हम लोग यह ना कि जो इंफलेशन और इंट्रस्टेट में एक्चुली सेम लेवल पर दोनों आ जाए इतना ज्यादा डिफरेंस हमको नहीं चाहिए तो यह आप क्लियरली देख सकते हो कि इ उसके अगियों बढ़ेगा तो यह टायों के लोग चीज़ से गशन चाहिए ओर इस तरीके से जब लोग खर LOOK तो महिंगाई गिर जाएगी तो अगर आप देखोगे ना अभी यूएस में काफी साधा डिफ्रेंस है जो उनकी जो इन्फेशन है वह 8.2 की है और चार परसेंट की तो अब अगर यूएस में माना जा रहा है कि डिसेंबर में एक रेट हाई होगा पॉइंट 75 परसेंट का ज पिछला वीडियो दोस्तों मैंने क्लियर आपको बदाया था कि नवेंबर और दिसेंबर में दोनों में पॉइंट 75 परसेंट का रेट हाई होना है तो औरेडी पता है चीजे तो पता है चीजे उस पे और ज्यादा कितना रियक्शन होगा तो यूएस तो मेरे ख्याल से जो सब्सक्राइब और इंफ्लेशन है वहां पर हाउजिंग अगर कम हो रही है मतलब उपनी इंफलेशन को कर लेंगे कुछ ना कुछ कर गए मसले ना इनकी पूरी inflation है वो basically रश्या की वज़े से आई वी है जो रश्या से oil और gas जो supply हो रही है ना इनकी पूरी inflation वहां से आई वी तो इनके control में नहीं बची अभी चीज़ें तो इनके लिए problem है लेकिन जहां तक आगर आप देखोगे US में मुझे लगते चीज़ें सेटल हो जाएगी जनवरी फरवरी के आसपा से लोग rate को वापस से कम करने लगे काम हो जाएगा हमारा तो आप देख सकते हैं और रेडी कुछ ज्यादा प्रॉब्लम ही नहीं हम लोग तो बहुत अच्छी जगे पे यहां से growth करने के लिए अब तो तीसरा point अपना जो बनता ह यहां विसको लोग पहले bottom मानते थे न उसको भाद में लोग बॉटम मानने लग जाते हैं तब लोग क्या सोच्ते थे कि जादा-घ्याद 16,800 तक जाएगी 16,800 तक जाएगी, टॉप लग गया, बस खतम, है ना, फिर जब 16,800 के उपर मार्केट चलने लेगी, 17,500 तक, तब लोग से क्या सोच रहे थे, पर लेग नहीं सकते हैं, तो बुल मार्केट में दूस्तों यही होता है, जो पहले लोगों को टॉप लगता है, वही लोगों को बॉटम लगता है, और लोग कभी खरीदी नहीं पाएंगे, आज भी आप देखिए, ऐसी इतनी मार्केट का, जो दीरे-दीरे जो मुमेंट कर हैं, और इतनी सारी बैट द्यूस हैं, मार्केट बस यह चाहते हैं, लोग ना खरीदे, और मार्केट मेरे ख्याल से, जीस साफ से मैं आज बचू चीजों को देख रहा हूं, इनफरक मेरे गुरूप में लोगों में इतनी निकेट वीडी हो चुके हैं, वो लोग की हिमत न हैं, और नैस्डेक की बात करनी है, तो चलो दोस्तों डारिकली आप चार्ड पर चलते हैं, और देखते हैं, कि आगे क्या गानी है, तो सबसे बहले तो दोस्तों हम लोग नैस्डेक का चार्ड लेते हैं, और नैस्डेक पर डिसकुशन करते हैं, कि एक्जाक्ली कल चल क्या तो यहां पर basically मैंने 200 EMA plot किया हुआ है और यह जो 200 EMA यह weekly 200 EMA तो अगर कोई भी index या stock अगर weekly 200 EMA के नीचे चले जाता है न तो यह बहुत ही जादा वीक माना जाता है डेली 200 EMA के नीचे जाने पी वीक माना जाता है बट अगर वीकली पे गया तो आप समझे के प्रॉब्लम थोड़ी सी बड़ी है कुछ सीवियर प्रॉब्लम है अगर वीकली 200 EMA के नीचे चला जाता है तो आप देख सकते हैं कि एक बार नीचे चले गया NASDAQ उसक्याद ऊपर आने की कोशिश की लेकिन उपर लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाया अगें इसने ब्रेट डाउन किया अब यह जो लेवल है NASDAQ के लिए या बोल सकते हो यह जो पुराना जो टॉप लगाता यह 10,000 के आसपास के अगर इस लेवल के आसपास NASDAQ सुदर जाता है तो आप समझ अगर यह नहीं सुदरा यहां से फिर नीचे के बहुत बड़ी रूम ओपन हो जाएगी और तब तक जब तक कि इस लेवल के उपर नहीं आ जाता मतलब 11,300 के उपर तब तक NASDAQ में बुलिश होने का कोई भी सवाल नहीं आता अगर यह लेवल यहां से नीचे NASDAQ तोड़ द देखिए Amazon ने भी बेसिकली यह जो लेवल है important लेवल इसको last week में breakdown किया है बहुत बर ऐसा होता है कि fall candle बन जाती है और जो बहुत ही जल्दी खतम हो जाती है तो अगर इसी situation बन जाती है तो ठीक है बट इंडिकेशन तो आ चुके है इस लेवल को जो important लेवल थे इसको Amazon ने ब्रेक कर लिए तो Amazon, Google, Netflix तो औरेडी इसका चार तो औरेडी पहले से खराब हुआ हुआ है तो यह जो तीनों है in fact जो next है Microsoft आप देखिए Microsoft exactly pointed यह में के आसपास है तो इसका मतलब है जो NASDAQ के components है महां से कुछ अच्छे indication नहीं आ रहे है बिकास यह जो shares थे बहुत ज़्या नहीं है तो आप अपने को आने ओले टाइम में यह देखना है कि NASDAQ किस लेवल को hold कर पाता है कि नहीं कर पाता है अगर नहीं कर पा रहा है तो आप समझे कि फिर NASDAQ यहां से आने ओले 2-3 सालों के लिए underperform करेगा और यहीं चीज उसके जो stocks हैं उससे evident है क्योंकि जो stock में ह ने बात कि है Amazon वगरा Netflix Microsoft अगर इस लेवल पर सुधर जाते तो ठीक है यहां से गिर गया तो problem बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है अब अगर हम लोग अपने जो निफ्टी की बात करें तो मेरे खयाल से हमारे निफ्टी में तो कोई भी इशू नहीं है बिलकुल एकदम अच् मैं 10 trillion का estimation दिया हुआ है पिछले कहीं वीडियो से 2-3 मैने से हर वीडियो में मैं यह कुशिश करता हूं कि एक आद दो ऐसे points मैं आपके लिए लेक्या हूं क्योंकि यह बैसिकली ट्रेडर्स लोगों के लिए तो यह विक्ली डॉस होता ही है क्योंकि यहां पर कुछ लेवल का मैंने दिया हुआ है तो इसका क्लियर मतलब है कि आम बुल मार्केट में यह अपने दिमांग में दालो ही मत एक काम करो ना आज बाज वाली चुड़ो टिक इस चार्ट को देखो आप से लगा हो है क्या लगते आपको कुछ है प्रोब्लम ऑल टाइम हाई की तरफ हम अगर आप मानोगे ना एक साल की करेक्शन बहुत ज्यादा है तो फिर बाज़ो वाली आवज़े सुनते जाओ है ना टीवी वी के आवज़े सुनो यूटूब के आवज़े सुनो या तो इस चार्ट को देख लो मेरे ख्याल से बहुत समझदार है क्योंकि ऐसे लोगों न है लास्र होक्तोबर में क्रेक्शन ट्रेगर होती अब अंगर इसको टाइम वाइस होना है और क्लिर देख सकते हो कि मंतली चार्ट में अगर आप देखोगे ना इसा काइंड ऑफ पोलेंट फ्लैक पाइटन यह जो करेक्शन एक्चुलिए टाइम वाइस करेक्शन मतलब यहां से प्राइस टूट नहीं तो मेरे खाल से काम हो चुका है ना जो लोग वही बात है आम लोग दीचे से बुर रह जब 16,500 उनगे पहसब न सब्सक्राद यह न क्षिशन सब्सक्राइब निगось बुल मार्कट ना न न मैं डिसकस किया की सफटेंब्र ही ज GDB समिलочно्फंद ही सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब तो कोई भी इशू नहीं है ऐसे में करना क्या होता है अगर आपका नजरिया लंबा है इंवेस्टर ने थीक है चल रहा है बस बनिया है कोई इशू नहीं है कोई इशू नहीं है तो आपके दिमांगे के इक stop loss ज़रूर होना चाहिए और वह stop loss जो है इसको राइट करते चाहिए और वह stop loss मेरे खैल से यह जो gap बना हुआ है यह जो गयाप बना हुआ यहाँ पर अगर यह gap फिल हो जाता है इससे नीचे जाता हूं मेरे को निफ्टी नहीं तो आपका श्रॉप लॉट्व में आया था तब मैंने आपको बताए था कि 17,000 आपका स्टॉप लॉस होना चीए तो हर वीडियो में दोस्तों आपका स्टॉप लॉस को ट्रेल करें रहा तो बस चली रहे हैं जो पोजीशन नीचे बनिए जिस दिन कटें गव दिन सोचा अगर मार्केट कल गैप टॉन हो जाती है तो आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करकी इस लेवल पर भी ला सकते हैं जो के है 17,950 स्टॉप लॉस को ट्रेल कीजिए यह डिसाइड मत कर लीजिए कि निफ्टी कहां से गुमेगी जहां तक जाने दीजिए अपनी चलानी के मुशिश मत कीजिए जो मार्केट बोल्ड िफैल कीजिए स्टॉप लॉस को ट्रेल कीजिए यह मत बोले pillar कहां तक जाएगी मार्केट में पूरा पोटेंचिल है 5000600 स्टॉप लुए बस चल चलने डो बनेगा 17,800 का बनेगा और अपनी position को carry कीजिए बहुत जल्दी मुझे इसा लगता है next week में हम लोग all time high देख रहे हैं 18,600 का जो है न all time high इन next week का हम लोग देख रहे हैं मुझे इसा लगता है जहां तक bank nifty की भी बात है कोई भी इस्यू नहीं है एक अच्छे जो लेवल है इसके आसपस bank nifty रुकी भी है अब जो immediate अगर आपको stop loss चाहिए तो वह बनेगा कई time से बोल रहा हूं मैं कि आप small cap का time आ रहा है चलने का अभी भी मैं यह बोल रहा हूं exactly किस दिन होगा किस वीक में होगा बोलना मुश्किल है लेकिन मेरे ख्याल से आने वाला time small cap index का है आपको बहुत क्योंकि जब चलने लगेंगे न तो बहुका धोडी ना मिलेगा 10-10 परशंट की candle ऐसी बना लेंगे तो मेरे क्याल से बहुत जल्दी small cap index का time आ रहा है जैसे लोगों ने disbelief में अब बस लोगों से ही reason बची है ना मतलब पहले बोलते थे निफ्टी नहीं चलेगे मिटी चल गे तो उनका reason यह है कि निफ्टी तो चल दी रहे मतलब यह rally क्या बो हो जाएगी तो सबर के साथ बने रहो ठीक है निफ्टी के लेवल को देखे अपने stocks को मत काटो क्योंकि निफ्टी कुछ और बता रही है आपका stocks कुछ और कहानी बता रहे है आपके rate आ जाएगे सबर करो बस काम हो जाएगा ठीक है अब जैसे Dow Jones की मैंने बात किया है अब बाकि जो यूरोपियन मार्केट है अब उसकी अगर मैं यूस अलग करूं और चाट अलग करूं तो चार्ट में तो कोई प्रॉबलम नहीं आप देखिए तर बोट्म से बहुत अच्छे का से ऊपर हैं dax १ूक का चार्ट है ये ये यू के चैогर्स का चार्ट एक सब लोग अपने बोटम के बहुत ऊपर हैं हाला के यूरोप और यूके में खबरे बहुत ही प्रॉब्लम है बैंक ऑफ इंलेंड ने बोला कि अभी भी हमारे यहां पर इंफ्रेशन और बढ़ने वाली है प्रॉब्लम सौट नहीं हुआ है लेकिन चार्ट तो कुछ और कहानी बता रहे हैं तो भाई या तो चार्ट की मा यहां पर लगा दिया है फिलाल इसको देखके तो यह लगता है कि लुवर टॉप लग रहे हैं यह पहला टॉप का लग रहे हैं और यही चीज अगर आप कॉपर का चार्ट देखते हो जो मेटल से क्योंकि अगर डी एक्स आपनो लगा लगता ना तो मेटल अपनी बॉटम लेने को त्यार हो जाएगा अगर डी एक्स वाई आपका गिर जाता है तो सिंपल बात है जो इंडियन रूपी है वो स्ट्रॉंग होना चाहिए वो भी यही चीजिए फिला तो यही बता रहा है कि इंडिया इंडियन रूपी नहीं अपना टॉप लगा लगा लिया है यहा गिरने की इंडिकेशन दे रहा है perfect है metal अपना क्या बूलते है metal अपना बेस का इंडिकेशन दे रहे है और चलने को तयार है अगर आप गोल्ड शिलवर की देखेंगे तो ऑब्वियस ही बात है जैसे कौपर रियक्ट कर रहा है जैसे डी एक्स वाई टूटर तो गोल्ड औ से उसमें काफी अच्छा रुजान होगा स्टॉक स्पेसिफिक आपको ज्यादा देन अच्छी है आपने फार्मा की बात की यह लेवल पर मेरे काल से तो फार्मा में अच्छी मोमेंट आ चुकी है बाकी आइटी का जैसे आमें से डिसकुशन होता है इसे लेवल पर सबकुशन है अच्छा है तो आने वाले टाइम में बहुत अच्छी मोमेंट मिलेगी यह ना मतलब स्टॉक पांच पर ददिस परसें 20 परसें के सर्किट लगाने को तैयार है है ऐसे लेवल और इसे लेवल पर लगते हैं अब बात समझे अगर निफ्टी 16,500 17,000 17,500 पर उना तो वह लेवल पर मिड़ कैप स्मॉल कैप में बड़ी चाल नहीं आती है जब निफ्टी ऐसे लेवल पर आ जाते लोगों कमफट तो आना चाहिए ना बट्राजाल के आसपास है अब इंडेक्स के एवी बेट में तो बहुत ज़्यादा कमफट नहीं आता तो यह लेवल पर जाएगा और है वह अपना 85 75 75 की रेंज में आ जाए बस अपने ले वही तकलीफ है अभी भी 98 के आसपास है बट मुझे लगता है गोइंग एड पी यहां पर आसपास कही न कहीं इसी लेवल के आसपास सेटल हो जाएगा और उसके बाद आप आप जो अगर विक्स देख सकते हैं के वह भी काफी हद तक के तूट राइस का मतलब है के इंडिया में यूएस में कहीं पर बहुत जादा भी डर का महौल नहीं बचा हुआ है इस लेवल के आसपास ही देखिया हमने बात किया था कि यहां पर विक्स का टॉप लग रहा है अब 24 के आसपास आ चुका है तो मेरे क एक दो बार देखिये और कुछ डाउट सरेगा तो वापस एक बार देखिये रिवाइस कीजे काफी चीजे में मैंने डिसकस किये तो वीडियो अगर पसद है तो लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बाजू में बेल आइकन उससे ज़रूर दबाईए ताकि करना चाते हैं मेरी guidance मैं इंवेस्ट करना चाते हैं ऐसे पूरी जर्नी चाते हैं इस पूरी जर्णी को enjoy करना चाते हैं अपनी किस्मत ओए वैल्थ बनाना चाते है तो description में मैंने आपका link दिया हुए वहाँ पे जाए उस link पे sign up कीजिए details बरिए मेरे को मुझे whatsapp कीजिए मैं आपके साथ one to one call करूँगा आपके requirements समझोगा एक plan करेंगे आपको एक group में add किया जाएगा हमारे through invest कीजिए और अपने जो भी गोल से उसको पूरा कीजिए so that's it for this video बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ take care thank you